तुक कैसे हो तुम लोग, क्या तुम भी बोर हो रहे हो, क्या उन बच्चों में से तुम भी हो जो इस टाहिम पर बोर हो रहे हैं, मेरे पास calls, messages आते रहते हैं, कि सर I am getting bored, what to do, I am totally confused, इस टाइब से messages और call आ रहे हैं मेरे पास, क्या उन बच्चों में से तुम भी हो, जो बोर करना है, मुझे निट निकालना है, क्या ये तुम दुनिया को real goal बताते हो, क्या ये तुम्हारा real goal है, और अगर real goal है, तो क्या तुम्हारे पास इतना time होना चाहिए, कि तुम इसे pass करो, तुम इसे kill करो, और bore हो, क्या तुम्हारे पास bore होने का वक्त होना चाहिए, ये समय है अपने आप से रियल कोश्चन करने का क्योंकि देश को तुम्हारी जरूरत है यह तुम उन बेवकुफ अंकल्स की तरह तुम भी ना सोचो कि कोई लीडर आएगा और हमारे देश को बदल देगा कोई लीडर इस देश को नहीं बदल सकता अगर देश बदलेगा तो इसमें हम teachers के चलते बदलेगा, हम students के चलते बदलेगा, यह कोई leaders कभी change करें नहीं सकता है, यह impossible बात है, तो यह समय है अपने आप से original कोश्चन करने का, real कोश्चन करने का कि क्या तुम्हारे पास इतना टाइम होना चाहिए कि तुम उसे बोर हो और उसे पास करो उस टाइम को पास करो और उस टाइम में तुम बोर हो क्या तुम्हारे पास इतना टाइम होना चाहिए नहीं होना चाहिए क्या सच में तुम्हारे पास resources का कमी है तुम इस लोगडाउन में पढ़ाई नहीं कर सकते हो क्या सच में क्या सच में यूटूब पर डेटा नहीं पढ़ाई करने का क्या सच में गूगल नहीं है क्या सच में टीचर्स नहीं है तुम्हारे हेल्प करने के लिए real questions पूचो real question पूचने का real time अभी है क्योंकि डेशको अभी हम सब की जरूवत है हमें आगे आना होगा हम पने आपको success बनाना होगा ताकि हमारा देश भी success बने कि तो अब हम लोग आते हैं मुद्दा के बाद पर और थोड़ा सा sincere बनो हम लोग देश के citizen है तो हमारा भी responsibilities है कि हम लोग देश के लिए कुछ करे और हमारा देश success करे हमारा देश आगे बढ़े तो थोड़ा सा हम लोगों को responsible होना पड़ेगा अब आते हम लोग मुद्दा के बाद पर तो अभी तक हम लोग polynomial में क्या क्या पढ़ चुके थे अब थोड़ा मुद्दा के बाद पर हम लोग आते हैं हम लोग polynomial में polynomial के बारे में पढ़े थे कि polynomial actually है क्या polynomial में 0 जब polynomial क्या होता है Roots of polynomial क्या होता है और remainder theorem के बारे में हम लोग समझे थे और remainder theorem पर एकाद हम लोग question भी कल देखे हुए थे आज हम लोग remainder theorem के concept पर हे कुछ important questions को हम लोग आज discuss करने जा रहे हैं तो चलो start करते है हमरा first question है find the remainder when px is equal to 4x cube minus 12x square plus 14x minus 3 is divided by gx is equal to x plus 2 यानि कि एक हमारे पास polynomial है px जो कि एक cubic polynomial है और एक हमारे पास polynomial है gx जो कि एक linear polynomial है और यह जो cubic polynomial है इसको divide करना है linear polynomial से यानि कि px को divide करना है gx से और remainder क्या आएगा यह हमें बताना है तो हम लोग directly remainder theorem के use कर लेंगे remainder theorem का concept क्या था हम लोग पढ़े हुए थे कि जो भी diviser है यानि कि जो divide देने वाला है जो divide करेगा उसको हम लोग 0 से सबसे पहले equate कर लेंगे तो इसको 0 से equate किया जाए तो x plus 2 is equal to 0 तो x का value आगया minus 2 x का value हमार आगया minus 2 simple बात है और जो भी यहां से यानि कि diviser को equate करने के बाद diviser को 0 से equate करने के बाद जो भी variable का value आया उसको हम लोग सीधे polynomial में x के place पर जब put कर लेंगे dividend में variable के place पर जब हम लोग put कर लेंगे वह हमारा remainder होता था तो so remainder is equal to directly हम लोग लिखेंगे कि जो यहां से remainder होगा is equal to हमारा हो जाएगा p minus 2 remainder कितना होगा p minus 2 यानि कि variable के place पर dividend के variable के place पर उस variable का value हम लोग जैसे ही put करेंगे और put करने के बाद जो भी value आयागा वही तो होगा remainder तो यहां से value p minus 2 हमारा remainder होआ और p minus 2 का मतलब क्या है कि जहां जहां उस polynomial में यहां हम लोग minus 2 put किये तो जहां जहां उस polynomial में variable है वहां वहां हम लोग minus 2 put कर लेंगे यानि कि हो जाएगा 4 into minus 2 का cube minus 12 into minus 2 का square देखो x square था तो x के place पर minus 2 का square plus 14 into minus 2 minus 3 यह इसको solve करने के बाद जाए वही तो था क्या remainder ठीक है ना तो इसको solve किया जा 4 into minus 2 का cube यानि कि minus 8 minus 2 को जब तुम 3 times multiply करोगे तो minus 8 आएगा और minus 12 into minus 2 को 2 बार यानि कि 4 plus 14 into minus 2 14 into minus 2 अगर हम लोग करे तो आजाएगा हम लोगो का minus 28 और minus 3 यहां से देखो 8 into 4 8 into 4 minus 32 minus यहां से 12 into 4 minus 48 और यहां से minus 28 और minus 3 यानि कि minus 31 सारा हमारा minus में ही आगया सारा का सारा minus में आगया तो यहां से हम लोग इसको solve कर ले तो 3 1, 8, 9 और 9 to 11 का 1 carry 1 4, 3, 7 और 7 और 3 10 और 1, 11 तो हमारा जो remainder आया वो आगया minus 1, 1, 1 चलो एक question तो हम लोग समझ लिए अब यह second question इस question के बाद जो अभी हम लोग सीखें इसके बाद हम दो question तुम को कराने जा रहे हैं बड़ा ही important है दियान से सीखोगे अगर यह दोनों सीख गए तो तुम अपने book से कोई भी question बनाओगे easily तुम लोग बना पाओगे तो दियान से देखा जाए देखो question यह है second number यह हमारा second number question है एक question तुम लोग सीख लिए यह second question है इसमें है कि if the polynomial x cube plus 4x square plus 3x minus 4 यानि कि यह एक polynomial है and x cube minus 4x plus यह दूसरा polynomial है दो polynomial तुमको दिया गया है leave the same remainder when divided by x minus 3 मतलब कि क्या है कि अगर x minus 3 से इस polynomial को divide करे और उसी x minus 3 से अगर इसको divide करे तो जो हमारा remainder आ रहा है वो same आ रहा है मतलब कि देखो इससे अगर इसको divide किया जाएगा तो remainder theorem use करे या long division से बनाए तो कोई ना कोई remainder आएगा उसी तरीके से जब इससे इसको divide किया जाएगा फिर भी एक remainder आएगा किसी भी एक polynomial से दूसरे polynomial को divide करेगा तो remainder तो आ नहीं है तो तुमसे बोला है कि find the value of A तो A का value क्या होगा ये बताना है I think तुमको questions समझ में आ गया होगा और अगर questions समझ में आ गया है तो बेहतर तुम्हारे लिए यही होगा वीडियो को भी रोको और पहले खुद ट्राई करो Math का फंडा ये है कि अगर तुमको math improve करना है तो खुद का IQ जितना लगाओगे खुद से जितना कोशिस करोगे उतना जल्दी बेहतर हो पाओगे math में अगर खुद से तुम दिमाग लगा लिए तो आओ हम लोग देखते हैं question को देखो बड़ा simple है इस case में dividend ये है और ये भी dividend है माल लेते हैं कि PX is equal to है AX cube plus 4X square ये A है AX cube plus 4X square plus 3X minus 4 और दूसरा जो polynomial है माल लेते हैं इसको GX GX is equal to है X cube minus 4X plus A ये दो polynomial है और इसको एक तिसरा polynomial suppose FX divide करेगा FX is equal to X minus 3 अरे ये भी तो एक polynomial है linear polynomial तो इस polynomial से जब इसको divide करें और इसको divide करें तो देखो बड़ा simple है जो diviser है उस diviser को सबसे पहले हमें करना था 0 से equate तो हम लोग 0 से इसको कर लेंगे equate 0 से जैसे equate किये तो X का value आ गया 3 यानि कि variable का value आ गया 3 और जो value आया वही तो put करना था value आया यहां पर 3 तो जब ये polynomial इस polynomial को divide करेगा तो हमारा value आयेगा P3 value आयेगा कितना? P3 आयेगा यानि X के place पर इसको हम लोग put कर देंगे वही हमारा remainder होगा और जब यही polynomial इसको divide करेगा तो हमारा जो value आयेगा remainder जो आयेगा G3 आयेगा ये बात तो clear है ये remainder theorem का concept है लेकिन देखो question में क्या बोला है कि ये जो P3 है यानि कि ये जो remainder है मतलब कि जब ये इसको divide करेगा तो जो remainder आयेगा और जब ये इसको divide करेगा तो जो remainder आयेगा ये दोनो remainder same है दोनो equal है अगर दोनों equal है इसका मतलब यहां पर हम लोग equal to लगा सकते हैं और जैसे equal to लगाएं हमारे पास एक equation आ गया और उस equation के help से हम लोग A का value easily निकाल पाएंगे तो देखो P3 का मतलब क्या था P3 का मतलब हम लोग क्या पड़े थे कि इसमें हम लोग X के place पर 3 put किये तो इस polynomial में जहां-जहां X होगा वहां में हम लोग 3 put कर लेंगे तो होगा हमारा A into 3 का cube X का cube था तो 3 का cube plus 4 into 3 का square plus 3 into 3 minus 4 यानि कि यह हमारा P3 आ गया यह हमारा P3 आ गया अब हम लोग G3 निकालते हैं यह 3 निकालने का मतलब क्या है कि जहां-जहां देखो X के place पर यहां 3 आया है तो जहां-जहां X है वहां-वहां 3 यानि कि 3 का cube minus 4 into 3 plus A यह हमारे पास एक equation आ गया और यह जो equation है उसमें एक ही variable है that is A तो अब यह question आसानी समलक बना पाएंगे तो देखो जल्दी जल्दी बना लेते है 3 का cube का मतलब है 27 तो यह 27 A plus 3 का square यानि 9 और 9 into 4 36 और plus 3 into 3 9 minus 4 is equal to 3 का cube 27 और यहां पर minus 12 plus A अब क्या किया जाए कि जल्दी से इसको solve कर लिया जाए 27 A plus देखो 36 और 9, 36 और 9 45 और उस 45 में से अगर 4 को हम लोग minus कर ले तो यह आ जाएगा 41 देखो यह दोनों मिलके 45 हो गया और 45 से 4 गया 41 इधर से देखो इधर से हम लोगों के पास था 27 था यह 27 था 3 का cube 27 इस 27 में से अगर हम लोग 12 को minus कर ले तो हमारे पास 15 आ रहा होगा और 15 plus A अब क्या किया जाए बड़ा simple है अब जितने भी variables है मतलब कि जो निकालना है A है यहाँ पर इस A वाले को एक side कर लिया जाए तो हमारे पास 27 तो था है 27 है इस A को अगर इस side लाए LHS में लाए तो यह minus में आ जाएगा क्योंकि इस side plus में है और उसके बाद यहाँ पर हमारे पास 15 है 15 अगर इसको हम लोग इधर ले जाए तो यह भी minus में चल जाएगा जो कि 41 बात clear होगा और बात clear होना भी चाहिए देखो अब इस में से जब हम लोग इसको minus कर रहे होंगे तो हमारे पास कितना आएगा 26 से आएगा minus 26 by 26 दोनों cancel हुआ तो वन आ गया मतलब कि यहां से जो यह का हम लोग भैलो निकाल पाएं इस question से वह आया कितना minus 1 आया थर्ड नमर जो हम question select किये हुए है अगर यह तुम समझ गया तो तुम कोई भी बुक बना लो RS Ragual, RD Sarma या NCIT कोई भी तुम बुक बना लो remainder theorem का तुम एक-एक question sure है कि तुम कर पाऊगे बस सर्ते इस question को तुम समझ लो और आसान भी है समझना ध्यान से देखो question यह है कि if fx is equal to x to the power 4 minus 2x cube plus 3x square minus ax plus b यह एक polynomial है is a polynomial such that when it is divided by x minus 1 and x plus 1 the remainder are respectively 5 and 19 इसका मतलब यह हुआ कि जब इस polynomial को हम लोग x minus 1 से divide कर रहे है तो जो remainder आ रहा है वो 5 है remainder क्या है 5 इस बार remainder दे दिया और जब इसी polynomial को हम लोग x plus 1 से divide कर रहे है तो remainder हमारा 19 आ रहा है remainder क्या रहा है 19 आ रहा है यानि कि वो polynomial x minus 1 से जब divide होगा 5 देगा remainder और x plus 1 से divide होगा तो 19 देगा तो तुम से बोल रहा है कि वही जो polynomial है अगर हम लोग उसको determine the remainder when fx is divided by x minus 2 यह बताने के लिए सबसे पहले हम लोग इस दोनों का use करके हम लोग a और b का value निकालेंगे चलो देखो कैसे बनाएंगे हमारे पास fx है fx लिख लेते है is equal to x to the power 4 minus 2 into x cube plus 3 into x square minus ax plus b यह हमारे पास fx है अगर यह x minus 1 से divide होगा अगर यह x minus 1 से divide होगा तो remainder कितना आएगा देखो अगर gx suppose x minus 1 है तो हम लोग इसको 0 से equate कर लेंगे क्योंकि यह divisor है यह divisor है यह divisor है यह इसको divide करेगा जो divisor होगा remainder theory में उसको 0 से equate करेंगे इसको 0 से equate करने पर x का value आगया 1 जो यहां से divisor का value आया उसी को तो put करना था तो हमारा remainder आएगा इस case में f1 इस case में remainder आएगा f1 क्योंकि हम लोग divisor को जब 0 से equate किये तो variable का value 1 आया यही 1 यहां put करना होता है ऐसा हम लोग remainder theorem में पढ़े है f1 हमारा remainder आएगा और f1 जो remainder आएगा इसी remainder का जो value है वो हमें 5 दिया हुआ है x-1 से हम लोग divide कर रहे है x-1 से तो remainder कितना दिया हुआ 5 तो is equal to हम लोग यहां लिख पाएंगे 5 इसका मतलब क्या हुआ अब f1 निकालना हम लोग सिखे थे f1 का मतलब है कि x के place पर 1 आया तो जहां जहां x है वहां महां 1 यानि कि 1 का power 4 minus 2 into 1 का cube plus 3 into 1 का square minus a into 1 plus b is equal to 5 बात clear होगा तुमको 1 का power 4 1 minus 2 into 1 का power cube तो 2 ही हो जायागा और plus यहां पर 3 into 1 3 minus a plus b is equal to 5 इसको हम लोग solve कर लिया जाए इसको solve किया जाएगा तो 3 plus 1 4 और 4 मेंसे 2 गया तो हमारा 2 बचेगा तो 3 plus 1 4 और 4 मेंसे 2 minus हुआ तो 2 minus a plus b is equal to 5 अब इस 2 को हम लोग plus में है इस side लाएंगे तो 5 minus 2 हो जाएगा और 5 minus 2 का value कितना आएगा 3 इस 2 को इधर लेते हैं और यहाँ आगे minus a plus b इसको हम लोग माल लेते हैं let this equation be equation 1 इस equation को हम लोग माल लेते हैं कि यह जो equation है यह equation 1 है अब देखो similarly किसी तरीके से अभी हम लोग fx को divide किये थे इस से तो हमारा एक equation आया minus a plus b is equal to 3 अब हम लोग x plus 1 से उसको divide करते हैं तो क्या होता है देखते हैं माल लोग फिर से कि कोई kx है is equal to x plus 1 है यह वाला इस kx से अगर fx को divide किया जाए तो divisor को 0 से equate करेंगे तो variable का value minus 1 आ रहा है variable का value आ रहा है minus 1 इसका मतलब कि जब इस से इसको divide करेंगे तो remainder हमारा आएगा f minus 1 remainder कितना आएगा f minus 1 x plus 1 से जब इसको divide करेंगे तो remainder आएगा f minus 1 क्योंकि हम लोग जब divisor को 0 से equate किये तो variable का value आ रहा है minus 1 यह बात तुमको clear होगा और यही f minus 1 f minus 1 हमारा remainder है और वही f minus 1 तो 19 दिया है कोशन तुमको चिक चिक के बोला है चिला चिला कर बोला है बसरति तुमको सुनने आना चाहिए सुनने आना चाहिए अगर तुमको सुनने आता है तो यह कोशन तुमको चिला चिला कर बोला है कि अगर x plus 1 से इसको divide करोगे तो remainder 19 आएगा तो हम लोग जब divide किये तो remainder f-1 आया और यही f-1 का value 19 दिया हुआ है अब f-1 का मतलब क्या है f-1 देखो x के place पर minus 1 put किये तो सारे x के place पर हम लोग minus 1 put करेंगे तो minus 1 का power 4 minus 2 into minus 1 का power 3 plus 3 into minus 1 का square minus a into minus 1 plus b is equal to 90 is equal to 90 next यहां तक तो समझ गया अब minus 1 का power 4 मतलब 1 minus 2 into minus 1 का power 3 यानि कि minus 1 और यहां पर plus 3 into 1 हो जाएगा minus 1 का square करोगे तो positive हाजाएगा यह बात तो तो तुमको मालूम होना ही चाहिए अभी तक कि जब हम लोग minus का 1 को odd number time multiply करेंगे तो minus e रहेगा और जब हम लोग minus 1 को even number time multiply करेंगे तो plus हो जाएगा क्योंकि minus into minus plus होता है यह बात clear होगा तो 3 into minus 1 का square तो 3 into 1 minus 1 का square 1 हो जाएगा और minus a into minus 1 यानि कि plus a plus b is equal to 19 यहाँ देखो ध्यान से क्या ध्यान से यार calculation छोटा छोटा भी ध्यान से लेकिन ध्यान से देखो यहाँ से क्या होगा 1 minus 2 into minus 1 plus 2 plus 3 3 into 1 3 हो जाएगा और यहाँ से plus a plus b is equal to 19 यहाँ तक तो clear होना ही चाहिए आगे देखो कि यहाँ 3 plus 2 plus 1 मिलके 6 हो जाएगा 3 to 5 और 1 6 और यह 6 को यानि यह 6 को अगर हम लोग उधर भेजें तो हमारा value आजाएगा a plus b is equal to 19 minus 6 19 minus 6 करोगे तो कितना आएगा वही 13 आएगा तो इस 13 को direct लिख लो और let this equation be equation 2 clear है बात न? चलो आप हमारे पास 2 variable है now we have 2 variable and also 2 equation 2 variable भी है और 2 equation भी है यह linear equation in 2 variable तुमको class 10 में पढ़ना है लेकिन उसका थोड़ा सा जो जलक है जलक बोलो इसको वो जो थोड़ा सा उसका glimpse है वो तुमको class 9 में भी मिलेगा लेकिन simple simple मिलेगा देखो यहाँ से a और b का हम लोग value कैसे निकालेंगे यह भी बड़ा interesting है तो सीख लिया जाए simply हम लोग equation 1 और equation 2 को add कर दिया जाए adding equation 1 and 2 दोनो equation को गर add कर लिया जाए 1 equation और 2 equation तो LHS जो है वो LHS के साथ add होगा और RHS जो है वो RHS के साथ add होगा तो यहाँ से हम लोग लिखेंगे LHS को minus A plus B plus A plus B दोनों के LHS को हम लोग add कर लिये और RHS को एक साथ तो 3 plus 30 यहाँ से देखो A और A cancel होगया plus minus cancel और यहाँ से B plus B 2B B plus B 2B is equal to 16 तो यहाँ से जो B का value है वो आ गया 16 by 2 B का जो value होगे 16 by 2 यानिकी 8 आ गया B का जो value है वो कितना आ गया भाई 8 आ गया और B का जैसे ही value निकला उस B के value को तुम या तो इस equation में put कर लो या तो इस equation में put कर लो और easily तुम A का value निकाल लो तो हम लोग put कर लेते हैं माल लोग B हम लोग यहां put करते हैं तो A plus B हमारा 8 है तो 8 is equal to 13 हो गया तो A का value आ गया 13 minus 8 यानिकी 5 आ गया A का value कितना है 13 minus 8 यानिकी 5 आ गया बात clear है तो B का value 8 और A का value हम लोग 5 निकाल लिए अब क्या करें तो यहां तक तुम लोग screenshot ले सकते हो हम लोग A और B का value कैसे निकाले इस A का value और B का value हमें याद होना चाहिए बाकि हमी raise कर रहा है देखो देखो A का value था 5 और B का value था 8 A का value था 5 और B का value था 8 था B का value कितना था वही यारे बोलना यार 8 था देखो अगर A का value 5 था और B का value 8 था तो अब तुमको कुछ नहीं करना बड़ा असान हो गया जो भी तुमारे पास polynomial है जो भी polynomial है इसमे Fx is equal to क्या हो जाएगा अब हमारा नय polynomial x to the power 4 minus 2x cube plus 3x square minus A के place पर हम लोग 5 रख लेते हैं तो यह हो जाएगा 5x और प्लस हो जाएगा हमारे पास B के place पर 8 रख लेते हैं तो minus 5x plus 8 हो जाएगा मतलब क्या है कि जो भी यहां से हम लोग A और B का value निकाल लेते उसको हम लोग simply polynomial में put कर देए अब हमसे बोला था कि अभी यह जो polynomial आया न इस polynomial को जब हम लोग x-2 से divide करेंगे तो remainder क्या आएगा यह हमें बताना था तो मान लो कि इस बार जो हमारे पास एक Tx है Tx is equal to x-2 है इस polynomial से हमको divide करना है x-2 से हम लोग इसको divide करेंगे तो remainder क्या आएगा फिर से वही concept diviser को 0 से equate कर लो तो x का value आगया 2 x का value आगया 2 तो इस 2 को यहाँ put कर दो यानि कि F2 हमारा remainder हो गया F2 हमारा remainder हो गया और F2 का मतलब क्या है F2 का मतलब है कि 2 का power 4 minus 2 into 2 का cube plus 3 into plus 3 into 2 का square minus 5 into 2 plus 8 समझ में आ रहा है ना समझ में आ रहा है F2 is equal to 2 का power 4 minus 2 into 2 का cube plus plus है भीच में तो plus 3 into 2 का square जहाँ जहाँ x था महा महा इस 2 को हम लोग put कर लिए put किये तो देखो यह 2 का power 4 है इसको हम लोग लिखेंगे 16 minus यहाँ 2 into 2 का power 3 देखो 2 into 2 का power 3 यानि कि यह भी हो जाएगा 16 8 into 2 16 plus यहाँ से 3 into 2 का power 4 यानि कि क्या 4 2 का power 2 यानि कि 4 2 का power 2 यानि कि 4 3 into 4 minus 5 into 2 यानि कि 10 plus 8 10 plus 8 तो यहाँ से 16 और 16 कैंसल हो गया 3 into 4 12 आ गया और 12 minus 10 plus 8 देखो यह 12 और 8 दोनों को गर एट कर ले तो हम लोग के पास आएगा 20 minus 10 देखो यह दोनों एट किये तो 20 और 20 यह minus 10 था minus 10 is equal to आ गया 10 यानि कि हो गया बड़ा simple कि जब हम लोग उसी polynomial को जब हम लोग A और B का value निकाल लिए और उस value को put किये तो polynomial कुछ ऐसा बना और देन उस polynomial को अगर हम लोग x minus 2 से divide किये तो हमरे remainder आया ठेन बात clear है ना तो बात clear होना भी चाहिए और हम लोग अब next video में मिलेंगे यह जो तुम तीन question समझे इसको अगर बारी की से तुम समझ गए हो तो अब तुम अपने book से question करो मैं तुम को confirm बताता हूँ कि तुम एक एक question बना पाओगे किसी भी book से बनाओ no matter remainder theorem के concept को अच्छे से समझो क्योंकि बड़ा ही important है और इससे related जितने भी questions से उन्हें बनाओ बनाने time अगर दिक्कत आता है तो comment करो हमारी team यानि मिगदीप academy के team तुम्हारी help करने की पूरी कोशिस करेगी लेकिन तुम मल लगा के पढ़ाई करो चलो हम लोग next वीडियो में मिलते हैं next वीडियो में हम लोग discuss करेंगे एक और important theorem that is factor theorem तो मिलते हैं हम लोग next वीडियो में Bye